मैं पूरी कोशिश करूँगा मगर गुले की सपोर्ट होगी जो इस ट्रीट्मेंट के लिए बहुत जरूरी है कर दो इस ट्रीट्मेंट के लिए बहुत जरूरी है कर दो इस ट्रीट्मेंट के लिए जरूरी है कर दो इस ट्रीट्मेंट के लिए बहुत जरूरी है के बस नहीं चलता मिस्टर नजीब अगर मैं वाकई बिमार हूं तो मैं कभी भी आप पर बोश नहीं बनना चाहती मेरा इस्रार करके तुम्हें यहाल आने का मकसद सिर्फ यह है कि तुम्हें मुझ पर ताके तुम्हारे दिल में कोई शक्त न रहे खास बार पर इस बारे में है जम्रत मेडम हमने एक साथ वक उजारा है कभी एक साथ खुश हुए है तो कभी एक दुसरे के दिल दोड़ा है घूर घूर जहर पीने से बहतर है एक बार सारा जहर पीना यह इनसान को अंदर से खा जाता है अब मैं क्या कहूँ तुम से तुम्हारा वो महबत का इधार करना भी मुझे भी अंदर यंदर खाय जा रहा है खास दोर पर वो तस्वीरें देखने के बाद नहीं मुझ में हुसला रहा है ना जहनी सकूम समझ नहीं यादा कि क्या करूँ मैं तुम्हारे अंदर मौजूद शक को खित्मा भी निकालना चाहूँ मैंने इस शक्स के लिए अपने अंदर कुछ भी महसूस नहीं किया मेरा शहर होते वे भी मुझ में दिल्चस्पी ना लेना मिस्टर नजीब मेरी आँखों के सामने में सिर्ज अक्बाल से तुम्हारी वो रिलेशन्शिप मेरी बर्दाश से क्या कहूं मेरे लिए तुम्हारी महबत गुरूर का बाइस थी इसी वज़े से मैं तुम्हारी मामूली बातों से चैलिस हो जाये करती थी अब मैं क्या करूं मुझे हर पल आपकी जरूरत है मैं क्या कर सकती हूं मैं अपने आपको कितना तना हम रहसूस करते हूं जब तुम्हे नजरों से मेरी तरफ देखते हो उसक्त मेरा मढ़ने को देख चाहता है अभी तुम्हारे सामने एक तंदरुस्त और नम्वी जिन्दे की पढ़िये इन्शाल्ला यकीन करो तुमने जो कुछ भी खाया है दिल चाहता है उस पे अदिबार करूं क्या ये सच है मगर ये चान लो के ये इतना असान नहीं होगा तुम्हारे प्यारों मभबत पर भुरुसा करना बहुत दुश्वार होगा अब मेरे लिए हमारे आने से पहले कितनी बाते बता दी है लेकिन अब तक असल मौजू पर नहीं आया हम मतलब के मैं कहानी मुक्तसर करूं मुम्किन हो तो दमाके वाली नियूस बताएं ओके मैंने भी एंड को बहुत ही खूफिया रखा था सीधे ओकर बैठो तुम्हारे आगी एक प्रेग्रेंट औरट बैठी है वाकिए कौन है इस बच्चे का बाप तुम्हें क्या लगता है मुझे लगता है मिस्टर चिनार अलगास का है सही कह रहे हो तुम्हें मिस्टर चिनार के भी तोपराख से शादी हुए वक्ती कितना हुआ है या फिर इनकी शादी से पहले आप प्रेग्रेंट है वल्ला ये सब मैं तुम्हारे सामने सोचने के लिए छोड़ती हूँ लेकिन तुम्हारी इन्फरमेशन के लिए बता दू कि मैं तुपराख से पहले थी और तुपराख के बाद भी हूँ क्यानी अलगास फैमिली को वार्स भी मैं ही दूँगी बेबी बॉय है यानी बिल्कुल सही आ जाएं क्या तुमने सारी तेकिकात कर ली जी नहीं जनाब मैं तफसील जाने बगार रह नहीं सकूँगा जो तमाम डॉकुमेंट्स आपने मगवाए है अब बुड़ा हो चुका हूँ माँ कबर में है अल्ला खैर करेगा मौत किसी पे रहम नहीं खाती है असन देखो फॉर्णर्स की कितनी अच्छी आदत होती है वो अपनी वसीयत लिक कर कीशे छोड़ देते हैं और बिल्कुल बेफिकर हो जाते हैं मैं भी यही चाहता हूँ कि अपने जिन्दगी में अपनी जादाद अपने वारसेंद के हवाले कर दूँ इंशालला जी बिल्कुल ठीक है जैसे आपका हुक्म हो मिस्टर रजीब शाहब मैं अपनी सारी जादाद चिनार के नाम कर दूँगा सिर्फ एक बंगला मिसीन इंगबाल के नाम कंपने के शियर्स के चार हिस्व में ते तीन चिनार के नाम और बागी एक षिसा रेहान के नाम रिहान के नाम, आप पेपर तेयर करवाएं, कल सबसे साइन करवा लिजेगा जैसा हुखम नजीब साब शुक्रिया हसन मैं आ सकती हूँ ना भाईजान आव बेटे रिहान भाई, चिनार से बात कुई मेरी तोपराग की बेहन का इंतिकाल हो गया है ये क्या कह रही हो बहुत कम अमर थी, अल्ला ताला उसके मुख़रत हो रमाए तोपराग कैसी है बुरा हाल है उसका वो चिनार के साथ वापस आ रही है हारे हन मोदो मर जवाने नहीं देख्थी मोदो मर जवाने नहीं देख्थी देखो घर भी आ गया आ रही हो आ रही हो आ जो तोपराग संभल के बिटा कहा रह गए थे तुम लोग इसे क्या हो गया बिटा ठीक तो है अमी बहा निकलने से पहले इंजेक्शन लगाए उसी का ही असर है अंदर चलो चलो हाए मेरे अल्ला मैंने जरूरत की हर चीज तुमारे कमरे में रख़ा दिये बिटा क्या हो गया ये हाए मेरी बच्ची क्या है पेटा पूरी रात ये ऐसे ही सोती रहेगी क्या मेरी बच्ची सोना बेहतर है में सोना बेहतर है इतना बड़ा सद्मा कैसे सहेगी परिशान मत हो अल्ला मदद करेगा देखो तुम होना इसके पास मुझसे भी जो कुछ हो सकेगा मैं करूंगी हाँ मिस्टर बुलेंट की कॉल आए थी वो है मैं तु सादमी को अंदर बठा का भूले गई वो कब से आया हुआ है वेलकम मिस्टर बुलेंट माजर चाहता हूँ इंतजार करवाया कोई बात नहीं मिस्टर चनार मैं अभी पहुंचाँ तश्रीफ रखिया इजाज़त हो तो सिदा पॉइंट की तरफ आता हूँ जैसे कि आपको पता है कि आज का जो दिन है वो हमार लिए बहुत भारी है मेरी बीवी की बहन का इंतिकाल हो गया वो सरफ उसके लिए बहन नहीं थी बलकि एक माँ की तरह भी थी और सिर्फ ये बात नहीं है कि वो इस दुनिया से जली गई लेकिन उसकी मौत एक दर्दनाक हादसे में हुई और तोपरा के जहन में ये हादसा सवार है और फ्रैंक्ली मुझे उसके बारे में बहुत फिकर है मैं समझ रहो मिस्टर चनार आपके आने से पहले मिस्स अगबा से बात हो रही थी उन्होंने बताया कि आपकी वाइफ के एक अजीज का एक साल पहले इंतकाल हुआ है जे उस वक्त भी वो बहुत ज़्यादा शौक में गई थी दरसल लेखा जाए तो वो अभी तक उस सब में से नहीं निकली थी और उस वक्त भी उसके साथ उसकी एमोशनल सपोर्ट के लिए उसकी बहन हवा ही थी तौबा बिसमिल्ला इससे पहले कि वो दिमाग पर इस बात का और ज़्यादा से ले लें मैं फौरी तोर पर मिस्स तोपराक से बात करना चाओंगा उनका गम इस वक्त बहुत ताज़ा है इसी वज़ा से उन्होंने अपने आप सबसे अलग कर लिया है मुझसे भी खास तोर पर अपने करीबी लोगों से उनके लिए उनकी बहन की याद दिलाने वाली हर चीज़ तकलीफ दे है जिसके वज़ा से वो सबसे लात तालग होकर बैट गई गई है ठीक है मुझे बताएए मैं किस तरह मदद कर सकता हूँ उसका गाम उसका दर्द मैं किस तरह कम कर सकता हूँ सबर करना होगा कहा हो तुम रेहान सुबह से तुम्हें पूछ रही हो तुम्हारा इंदिजार कर रही हो यास्मीन भाई के साथ खाना खा रही थी इसलिए नहीं आ सकी और मैं यहाँ पागल हो रही हूँ क्या हो गया क्यों ले आया उसे वो बापस सुला हो गई उनकी मुझे नहीं मालूम भावी ने कुछ नहीं का इस बारे में ओहो यार मगर इनकी सुला नहीं हुई अब तक अब इसका क्या मतलब है रेहान गेम खेल रही हो तुमत से मैं उस लड़की के पास गई बात की मैंने उससे अदास थी वापस जैन का कोई रादा नहीं था चिनार भी बहुत अपसित था अब क्या हुआ यास्मी तो प्राक की बहन मर गई क्या उसका दिमागी तवाजन ठीक नहीं है भावी ने बताया वो हवास में नहीं है अपने ऐसी हालत में चिनार उसे छोड़कर चला जाए ऐसे इंसान नहीं है वो मेरी किस्मत तो देखो रहान एन टाइम पर आकर दर्मियान में रिकावट आ गई मैंने तो ये सोचा था कि चिनार वापस आ जाएगा यकीन करो क्या कर सकते है यासमीन अप तकलीफ में मुब्तिला इंसान ही शोर मचाता है क्या पता हमें तो प्राक ने चिनार का इंतिजार किया हो और माफ करके तालुका जोड़ लिये हो रहान जी तुम मज़े समझ नहीं पाएं गालेबन उसे हमारी जिन्दगी से निकलना होगा क्यूंके मेरा कभी भी चिनार को छोड़ने का कोई रादा नहीं है क्यूंके सो रही है बिटा ठीके ठीके सोने दो बेटा मैंने सूप पनाया है तुम्हारे लिए गरम गरम पीलो ताके तुम्हें भी ताकत मिले बेटा हम किचन ही में होंगे ना कहीं दूर तो नहीं जा रहे है वो आ भी करेगी तो हम सुन लेंगे चलो मेरे बच्चे चलो आ जाओ आओ अन्य जब भी उसकी आँखे खुलती हैं मुझे उनमे वही गम नजर आता है इस तरह मैं पागल हो जाओ अमे मैं उसके पास हूँ लेकिन क्या उसे एसास है अमी हम किस कदर बेबस होते है हाई क्या मैं नहीं जानती बेटा उसकी ये हालत और उसका ये घं तुम्हें भी चला रहा है हुग मार कर बुझाना चाओगे तो ये आग और भड़क जाएगी क्या कर सकते हैं बेटा सिवाए सबर के अल्ला से भी फर्याद करनी होगी अपनी बीवी के लिए भी और अपने लिए भी तुम्हें दौा करनी चाहिए उसके अलावा और क्या चाह रहा है तुम्हारी माने ठीक का हा तुम्हें देखे बगएर और ताज़ियत किये बगएर मुझे सकुन नहीं मिलता शुक्रिया किसी चीज़ की ज़रुरत है तुम्हें नए बहुत शुक्रिया आपका आपने आकर बिला वज़े जहमत की तुम्हारी मा की कहिवी बाते मैंने सुन ली अपनी जान से प्यारे चीज़ को खोना किस कदर तक्रिफ दे है यह तुम अच्छी तरह चांते हो इसलिए अपनी बीवी को तरह मत छोड़ो ते खुश रखो ऐसे वक्त में इंसान हमेशा अपनों की महबबट चाता है महबबट करने वाले हस्ती को खो देना सबसे बड़ा इम्तिहान है तनकीत की बगर एक तुस्रे का सारा बनो तो और ज्यादा मस्बूत हो जाओगे इंशालला मिस्टर नजीब इंशालला अब मैं चलता हूँ किसी भी चीशी ज़रूत हो तो फून कर सकते हो मैं मिस्टर नजीब को सी ओफ करके आती हूँ बेटा जो दिवार खड़ी है हमारे दर्म्यान वो रोज बरोज बढ़ती जा रही है इसके अलावा यहादे पार करके उसे अपना बेटा कहने से भी डरता हूँ कहीं हो मुझे छोड़ के ना चला जाए मिस्टर नजीब कुछ दिर पहने आपने ही ये कहा था ना कि हम उने समझाने की कोशिश करेंगे सबर करना होगा कुछ वक्त गुजरने के साथ साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा मिस्टर नजीब मैंने अपनी तमाम उमेदे खतम कर दी है मेरी इलत्जा है अल्ला मेरे बेटे की तमाम मुझेला दूर करे चले अब मैं चलता हूँ अपने खेल र की का तम तो मींसकरिए लो मेरी अपको मैं भी उतास हूँ मगर मेरी फिकर मत करो मैं जाओंगी तो तुम्हे साथ ले जाओंगी अब ये मसला कहां से आ गया क्या मिस्टर नजीब ये नहीं जानते कि मैं तो प्रा कुछ छोड़ के नहीं आ सकता यानि हमें क्यों वो इस तरह बुला रहे हैं मैं नहीं समझ पाया वल्ला मैं भी कुछ नहीं जानती बेटा वगर छोड़ा सा काम है उन्हें शायद कोई दस्तखत और गयरा करवाने इसका वक्त नहीं अभी मिस्टर नजीब ये को मालूम होगा बीटा अगर कोई अहम बात ना होती तो वो कभी न बुलाते तुम चाहो तो हम लोग अलग अलग चले जाएंगे चनार पहले तुम हो और मैं चली जाओंगी ठीक है हाँ सर आप पे फिकर हो जाए मैं ख्याल रख लूँगी तो प्राग मैडम का वैसे भी वो मैंडिसन खाकर सो गई है हाँ चले अभी चलते हैं आप जल्दी आ जाईएगा वापस मैं पर एक दो खंटे बाद काम खत्म करके आउँगा ओकी मेरे प्यारे बेटे और हाँ तुम मेरे बेटी के पास से हिलना भी मत वो तुम्हारे पास अमानक है अमारी चलो चले हैं आजे क्या मैं अंदर आ सकता हूँ आईए कैसी है आप दर्द तो नहीं राद जर अटेंशन में गुजारी मगर इस वक्त ठीक हूँ आफिस जा रहा हूँ थोड़ा काम है वहाँ पर उसके बाद आपको फोन करूंगा कहीं बैठकर बाच्चित करना अच्छा लगे का आपको मैं आपके फोन का इंतजार करूंगी अच्छा चलता हूँ मैं अच्छा रहा हूँ आउ हसन आपकी खौईश के मताबिक तमाम बेपरत्यार हो चुके हैं शुक्रिया मिस्टर हसन फिलाल हमें कुछ देर के लिए अकेला छोड़ देंगे जैसा आपका हुकम जनाब मैंने एक फैसला किया है आप सब को इस मिटिंग के बारे में तजस्स होगा इस वज़ा से मैं मैं ज्यादा वक्त नहीं लूँगा मैंने फैसला किया है कमपनी के सारे मामलाद आपके हवाले करने का इसके अलावा मैं अपनी तमाम चैदाद आप सब के दर्मियान तक्सीम करना चाहता हूँ जिसके बाद मैं हर चीज से किना रकश हो जाऊँगा ये सब क्या है अखर क्या कुछ ऐसा है जो हम नहीं जानते नहीं बेटा मैंने सोचा कि मैं अपना ये फर्ज मरने से पहले ही अदा कर देना चाहता हूँ अच्छा तो फर्ज इस तरह ने बाया जाता है मेरा मतलब है कि मैं आपका मकसद नहीं समझा फॉरान नहीं अपने दिमाग में उल्टी सीधी बाते मतलाओ मसलिहत इन वो इसका सबब फॉरी तोर पर नहीं बता रहे हैं असल बात ये है कि मिस्टर नजीब समरुत खानम से अलैद्गी का फैसला कर लिया है समरुत खानम इस मौके का फायदा उठाना चाहती है अलमने के नाम पर वो सब कुछ छीन लेना चाहती है मिस्टर नजीब से मगर मिस्टर नजीब ऐसी चीज़ों को कभी अधूरा नहीं छोड़ेंगे वो चाहते हैं कि खानदान की जायदाद खानदान ही में रहे इसी लिए सब कुछ करना चाह रहे हैं वो और हम सब को यहां जमा किया है हाँ दरसल बात तो यही है अलबता मिस्स जमुरत मेरी बीवी होने के हिस्ट से मेरी जादाद में अगदार है लेकिन दुनिया के काम दुनिया में मौजूद रहते हुए ही हल करने न चाहिए ये ले पेपर्स देख लें अप लो ये लो रेहान मिस्टर हसन ने पेपर्स तयार किये मैंने भी दस्तख़त कर दिये मैंने पेपर्स देख लेहान ये सब कुछ मुझे बिल्कुल भी नहीं पसना है में, बिल्कुल भी नहीं तुम इस तरह क्यों सोच रहे हो, ये सब तुम्हारा हक ता, इसलिए तुम्हें मिल गया चिनार, मैं तुम्हें एक बात बताओं, मिस्टर नजीब चैदाद को कभी तकसीम ना करते, जमरुट को रोकने का यही एक तरीखा था बेहतर तो यही होता कि ये लोग अपने मसले से हमें दूर रखते एह, मैं जरा अब घर जाओ, मेरा ध्यान टोपरा की तरफ ही लगा हुआ है मैं भी काम खत्म करते ही आ जाओंगा तो बिलकुल फिक्र मत करो मेरी जान, मैं अपने आप से बढ़कर ख्याल रखूंगे अपनी बहू का इसमें कोई शक नहीं, शुक्रिया में चलो बेटा, खुश रहो, जीते रहो खुदा हाफिज अमी मेरा काम खत्म हो गया है, मैं निकल रहा हूँ आफिज से कहा मिलना पसंद करेंगे आफ जमनत मेडम आज शाम खाने पर मिलते हैं, क्या ख्याल है आपका ठीक है, अपना ख्याल रखिएगा, खुदा हाफिज तो ये बात है, मैं भी तुम्हारे खाने में जहर ना डाल टूँ तुम मेरा नाम इकबाल नहीं है, मिस्टर नचीब तौबराख, मेरी बेटी आख खुली तो लोग तुम्हें मेरे पास से ले उड़े, मैं सोती रह गई मैं किस-किस के लिए रहूँ तौबराख, तौबराख, ओफ मैं क्या करो मैं ठीक हूँ अम्मी, आप फिकर मत करें, आईशा भी मेरे पास है मेरी बेटी, इस अलाओ का क्या करो जो मेरे अंदर जल रहा है, कैसे मुझे की आख कैसे मुझे हो, काश तुम मेरे पास होती तो इसी से तसली मिलती मुझे होँआ कर जीता जाता चेरा देखना नसीब नहुआ मुझे तुम होती तुम से सहरा मिलता अलाओ, मैं कैसे बर्दाश्ट करो, मुझे से बर्दाश्ट नहीं होता ये गम अमी अब ठीक हो जाएंगी, तो हम सब ठीक हो जाएंगे, आप, बाबा, आपा और हम सब तुम राओ, मुझे सच बताओ, तुम्हारी तबियत तो ठीक है ना मैंने बताया ना मैं ठीक हूँ, आप मेरी फिकर मत करें, और ज्यादा मत रोएं आप उदास होंगी अमी, तो मुझे भी बहुत दुख होगा, अमी आप, मैं, और गुडिया परिशान हो जाएंगी, और मैंने उससे वादा किया है, मैं उससे साथ लेके जाऊंगी, तो प्राख, तो प्राख, अपने प्यारों के पास अमी जान, जो मुझे बहुत यादा मैंने तुम्हे खास तोर पर हिदायत की थी, क्या अपनी नजरों के सामने से मत हटने देना मिस्टर नजीव की कार को, रैड लाइट आ गई थी मैडम, मैं तो उनके पीछे ही था, मगर आप परिशान ना हों, शायर सीदे हाथ पर मुड़े होंगे वो, बहाना भी हासिर है, इतनी बड़ी गाड़ी भाब बनकर तो नहीं उड़ गई, मैंने कहा था ना के गाड़ी पर नजर रखना, आप कहें तो सामने आली गली में देख लूँ, कोई जरूरत नहीं है, मुड़ चाओ, पर्ड़ो वापस, वैसे भी मैं है रानू, बंगले की लो, शायद घर चले गए होंगे, मिस्टर नचीव क्या तुम जानते हो, तुम क्या कर रहे हैं? मैं अपनी चीज़ें जमा कर रहा हूँ मैं कुछ समझी नहीं मैं जा रहा हूं रहान वक्ती पर शर्मिन्ना होने के बजाए, तुम जा रहे हो हाँ, यही बात है ना? बिल्कुल ऐसा ही है, क्यूंकि तुम से बात करने का कोई फाइदा नहीं है मैंने जब भी तुमारे करीब आना चाहा, तुमने जहर उकलना शुरू कर दिया दो दिन में मेरे नाक में दम कर दिया है, क्या करूं, नहीं है तो ना सही, जबर दस्ती का कोई फाइदा नहीं अलेट की अख्यार कर लेनी चाहिए, ताके यह आजियत खत्म हो जाए ज्यादे इंतजर तो नहीं करवाया मैंने नहीं, मैं अभी अभी आई हूँ, मगर मुझे लगा शायद ख्लिट रगा गई हूँ मैंने खास तौर पर ये जगा स्रेट की थी ये बात है तो जरूर कोई खास वाज़ा होगी क्योंकि हम ऐसे जगों पर आने के आदी नहीं है इस तरह के महंगे तेरीन होटल में खाना खाना हता कि इससे भी ज्यादा आयाशी से टाइम पास करना वगएरा जरूरत पढ़ी तो विला की रहाश तरक करके दो कमरों की घर में गुजारा करना पड़ेगा आप कहना क्या चाहते हैं मैं समझी नहीं मजाख है क्या काफी सीरियस हूँ आप के पास आने से पहले मैंने सारी प्रॉपरटी मंतख्ल कर दी अब मेरी जब में सिर्व रिटार्मेंट के पैसे हैं आपको मुझसे अगर अबे भी सची महमबत है तो कम आन जिन्दगी भर एक साथ सांस लेते हैं कर लो आंस कि आपको में कि पास को झाल झाल आपा तुम छोड़के चली गई मैं भी आरी हो तुम्हारे पास झाल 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 झाल